दोस्तो वेलकम टो माय यूट्यूब चलनेंग दोस्तो आज की वीडियो आपको बताऊंगा कि अगर आपको SBI Bank का Credit Card चाहिए तो आपको क्या करना पड़ेगा अगर आपने को SBI Bank का Credit Card चाहिए तो आप लोग को दो option दिया जाता है या तो आपकी salary अच्छी खासी होनी चाहिए 30-35,000 के उपर या फिर आपको अगर credit card चाहिए तो आपको अपने FD के अगेंस लेना पड़ेगा समझ लिजी आपको 30,000 की FD है तो उसके अगेंस आप ले सकते हो credit card लेकिन दोस्तों अब credit card में कितनी limit मिलेगी तो दोस्तों आपको जो credit card limit मिलती है वो आपके CBL score के CBL score को देख की दिया जाता है अगर आपका CBL score 750 के उपर है या उतना ही है तो आपको एक अच्छा limit दिया जाएगा और मैं आप लोगों को बता दूँ कि जो SBI credit की limit है वो मतलब 1,002,005,000 भी मिल सकती है और दोस्तों आप लोगों को बता दूँ कि ज्यादा करके limit जो मिलती है लोगों को 40,000, 50,000, 60,000 तक के अंदर दी जाती है कम से कम limit दिया जाता है अब कम से कम क्यों limit दिया जाता है दो कि किसी के हाथ में नहीं रहता है limit देने वाले के हाथ में रहता है तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूँ के credit card का bill जो है time to time भरी है नहीं तो आपके civil score उसे down हो सकता है और वो अगर civil score आपका down हुआ तो जब आप next credit card के लिए apply करेंगे तब आपको उसकी limit कम होके मिले कि क्योंकि already आपने दूसरे बैंक का time time payment नहीं किया है और इसकी report हर महीने civil report में जनरेट होती है दोस्तों आप लोगों को बता दूँ कि अगर आपके एक credit card है और फिर दूसरी भी लेना चाहते हो तो आप लोगों को बता दूँ कि सारे credit card का benefit अलग-अलग होता है और कभी- एक SBI card का limit दूसरे card में limit add हो जाता है समझे लिजी कि आपने card लिया A करके ठीक है एक करके card लिया ठीक है अब B करके card लिया ठीक है और C करके card लिया ठीक है आपके पास A card था उसके बाद क्या किया आपने B card भी लिया तो समझे लिजी एक card में आपका 50,000 balance है ठीक है तो अभी अपने B card ले लिया तो आपको 25 में हो जाएगा और 25 इसमें हो जाएगा तो मतलब कि दोनों divide हो जाएंगे 25-25 दोनों में limit हो जाएगी लेकिन दोस्तों मैं आप लोग को बता दो अगर Tata Tata Chroma का credit card लेते हो तो अगर इसमें 50,000 आपको limit मिलता है तो इसमें आपके 50,000 limit रहेंगे लेकिन अगर आप normally मतलब 2 card लेते हो खुद SBI bank का तो उसमें थोड़ा सा आपका balance divide हो सकता है लेकिन अगर आप Tata Chroma का card लेते हो तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी तो दोस्तों इस video में मेरा यह video बनाने का यही मतलब था कि आपको SBI credit card बहुत आसानी से मिल सकता है अगर आप यह चीजों को follow करें दोस्तों आप लोग को बता दू कि यह सारा जो चीज आपको banks के थ्रूइ करना चाहिए और किसी भी ऐसे लोगों से नहीं अपनी डिटिल शेर करनी चाहिए जिससे कि आपको बड़ा लॉस हो जाए तो आपको अगर चाहिए तो आप बैंक में जाके विजिट कर सकते हो बैंक वाले आपके अच्छे से मदद करेंगे अगर आप एक सेलरी परसन हो त और एक आप बिजनसमें हो तो बिजनसमें को भी आफ़र होता है उनको बैंक का स्वारी इंकम प्रूफ दिखाना पड़ता है आई टी यार वो दिखाना पड़ता है अगर उनका पांच्छे लाग तलक का है इंकम तो उनको जल से जल्दी क्रेट कार्ड मिल जाएगा तो द बैल आइकन दबा दे देना ताकि हमारी इंफॉर्मेशन आप तलक पहुचते रहें